हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? Job University चैनल में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं प्रकाश और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा SIDBI Grade A की नोटिफिकेशन की सारी डिटेल्स, अप्लाई करने की Age Limit क्या रहेगी, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या रिक्वायर्ड है, कौन अप्लाई करने के लिए एलिजिबल है, कौन अप्लाई करने के लिए एलिजिबल नहीं है, सिलेक्शन के बाद आपको Salary कितनी मिलेगी, सिलेक्शन का प्रोसीजर क्या रहता है, एग्जाम पैटर्न कैसा रहेगा, सिलेबस क्या रहेगा, कौन कौन सी इंपॉर्टेंट डेट्स है एंड अप्लाई करने का क्या प्रोसेस रहेगा, इन सारी चीजों के बारे में डिटेल में बात करेंगे। सिडबी यानी small industries development bank of India, ये एक रेगुलेटरी बॉडी है और इसकी हेड ऑफिस लखनऊ में है। सिडबी में ग्रेड ए ऑफिसर की वैकेंसी निकली हुई है जनरल स्ट्रीम के लिए, टोटल 100 वैकेंसी निकली हुई है। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन आज से स्टार्ट हो जाएगी, यानी कि फोर्थ मार्च से स्टार्ट हो जाएगी एंड अप्लाई करने की लास्ट डेट ट्वेंटी मार्च रहेगी। इस इसमें आपको एक ऑनलाइन एग्जाम देना होता है, उसके बाद आपको फिर इंटरव्यू के लिए कॉल किया जाता है, यानी कि सिंगल एग्जाम रहेगा और ऑनलाइन एग्जामिनेशन सिक्सटीन अप्रैल को होगा एंड इंटरव्यू प्रोबेबली मई के मंथ में होगा। अगर बात करें तो यहाँ टोटल हंड्रेड वैकेंसीज निकली हुई है एंड सिलेक्शन के बाद आपकी बेसिक पे 28,500 रहेगी, तो आपकी ग्रॉस Salary मंथली बनेगी 70,000। इसके अलावा बहुत सारे अलाउंसेस है वो भी आपको यहाँ मिलेंगे। जैसा कि आपको पता है कि अभी वेज रिवीजन पेंडिंग है, तो वेज रिवीजन जैसे ही इंप्लीमेंट होता है तो उसके बाद बेसिक पे 44,500 हो जाएगी, तो आपकी यहाँ मंथली जो ग्रॉस Salary बनेगी वो लगभग 90,000 के अप्रॉक्स रहेगी एंड इसके अलावा आपको जो भी अलाउंसेस रहते हैं वो सारे आपको मिलेंगे। सिलेक्शन के बाद आपको टू इयर्स का प्रोबेशन पीरियड सर्व करना होगा और यहाँ बॉन्ड भी रहता है, तो आपको सिलेक्शन के बाद एक सर्विस बॉन्ड साइन करनी होती है जिसकी अमाउंट रहेगी टू लैक्स की एंड ये थ्री इयर्स के लिए रहेगा, यानी कि थ्री इयर्स से पहले अगर आप रिजाइन करके जाना चाहते हो सिडबी से तो आपको टू लाख रुपीज यहाँ पे करना होगा। अप्लाई करने की Age limit minimum twenty one years है एंड मैक्सिमम ट्वेंटी एट ईयर्स है और ये फोर्थ मार्च 2022 के अकॉर्डिंग चेक की जाएगी। तो अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ फिफ्थ मार्च 1994 से लेकर फोर्थ मार्च 2001 के बीच है तो आप यहाँ अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हो, लेकिन अगर आप कैटेगरी में आते हो तो आपको एज में रिलैक्सेशन मिलेगा। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो Education ट्वेंटी फोर्थ मार्च 2022 के अकॉर्डिंग चेक की जाएगी। अगर आपने बैचलर्स किया हुआ है लॉ में, या अगर आपने बैचलर्स किया हुआ है इंजीनियरिंग में, या यानी कि अगर आपने बीई बीटेक वगैरह किया हुआ है, या फिर अगर आपने मास्टर्स किया हुआ है किसी भी डिसिप्लिन में, या अगर आपने C A, C S, C W A, C F A किया हुआ है, या फिर अगर आपने पीएचडी किया हुआ है किसी भी स्ट्रीम में, तो आप यहाँ अप्लाई करने के लिए एलिजिबल है। यानी कि यहाँ पे जो नॉर्मल ग्रेजुएशन वाले हैं वो अप्लाई नहीं कर सकते हैं। जैसे अगर आपने बीए, बीएससी, बीसीए वगैरह किया हुआ है तो आप यहाँ अप्लाई करने के लिए एलिजिबल नहीं है। मिनिमम 60% मार्क्स आपके रहने चाहिए, यानी कि फर्स्ट क्लास डिग्री रहनी चाहिए। और अगर आप एससी एसटी कैटेगरी में आते हो और आपके मिनिमम 55% मार्क्स भी है, सेकंड क्लास की भी डिग्री है, तो भी आप यहाँ अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हो। क्वालिफिकेशन ट्वेंटी फोर्थ मार्च 2022 के अकॉर्डिंग चेक की जाएगी, तो आपकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन ट्वेंटी फोर्थ मार्च 2022 के पहले कंप्लीट रहनी चाहिए और आपके पास लास्ट सेमेस्टर की मार्कशीट या फिर डिग्री होनी चाहिए, तो ही आप यहाँ अप्लाई कर सकते हो। Selection Process की बात करें तो यहाँ एक ऑनलाइन एग्जाम आपको देना होगा जो कि कंप्यूटर बेस्ड होगा एंड इसके बाद आपको इंटरव्यू के लिए कॉल किया जाएगा and final selection online exam plus interview के मार्क्स के बेसिस पे होगी। ऑनलाइन एग्जाम की बात करें तो टोटल थ्री आवर्स का आपका एग्जाम होगा, जिसमें आपकी आपको ऑब्जेक्टिव टेस्ट भी देना होगा एंड इसी के साथ सब्जेक्टिव टेस्ट भी देना होगा, यानी कि डिस्क्रिप्टिव टेस्ट भी देना होगा और दोनों ही एग्जाम कंप्यूटर बेस्ड होंगे, यानी कि ऑनलाइन रहेंगे। ऑब्जेक्टिव टेस्ट की बात करें तो यहाँ जैसे बैंक एग्जाम नॉर्मल होते हैं उसका जो पैटर्न रहता है उसी जैसा रहेगा, वही सब सेक्शन से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। तो English, general awareness, reasoning and quant से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। इंग्लिश से टोटल 30 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, मैक्सिमम मार्क्स 30 रहेगा एंड इसके लिए 20 मिनट्स का टाइम मिलेगा। जीए सेक्शन से 50 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, मैक्सिमम मार्क्स 50 रहेगा एंड इसके लिए 30 मिनट्स का टाइम मिलेगा। रीजनिंग से टोटल 40 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, मैक्सिमम मार्क्स 60 रहेगा एंड इसके लिए आपको 40 मिनट्स का टाइम मिलेगा। एंड क्वांट से 40 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, मैक्सिमम मार्क्स 60 रहेगा एंड इसके लिए आपको 30 मिनट्स का टाइम मिलेगा। यानी कि जो ये जो ऑब्जेक्टिव टेस्ट होगा इसमें टोटल 160 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, मैक्सिमम 200 मार्क्स रहेगा एंड इसके लिए आपको 120 मिनट्स यानी कि 2 आवर्स का टाइम मिलेगा। इसी के साथ आपको सेम डे में डिस्क्रिप्टिव टेस्ट भी देना होगा। ऑनलाइन डिस्क्रिप्टिव टेस्ट रहेगा यानी कि कंप्यूटर बेस्ड रहेगा, कंप्यूटर में आपको टाइप करना होगा। तो यहाँ पे आपको दो एसे लिखना होगा जो कि 20 मार्क्स ईच रहेगा, यानी कि हर क्वेश्चन 20-20 मार्क्स का रहेगा हर एसे। और इसी के साथ आपको एक लेटर लिखना होगा जो कि 10 मार्क्स का रहेगा। तो टोटल 50 मार्क्स का आपका इंग्लिश डिस्क्रिप्टिव टेस्ट होगा एंड इसके लिए आपको 60 मिनट्स यानी कि 1 आवर का टाइम मिलेगा। तो ओवरऑल जो आपका एग्जाम होगा ये टोटल इसमें 250 मार्क्स रहेगा मैक्सिमम एंड इसके लिए आपको टोटल 3 आवर्स का टाइम मिलेगा। अगर बात करें पेपर की तो ये जो पेपर है ये बाइलिंगुअल रहेगा, यानी कि इंग्लिश या हिंदी कोई भी लैंग्वेज आप चूज कर सकते हो एग्जाम देने के लिए। एंड डिस्क्रिप्टिव टेस्ट जो रहेगा वो आपको इंग्लिश में ही देना है एंड इंग्लिश लैंग्वेज की जो टेस्ट रहेगी वो भी इंग्लिश में ही रहेगी। उसके बाद ऑब्जेक्टिव टेस्ट में 1/4 नेगेटिव मार्किंग रहेगी एंड यहाँ सेक्शनल टाइमिंग आपको दी गई है, सेक्शनल कट ऑफ भी रहेगा, तो वो आपको ध्यान देना है। इसके अलावा इंडिविजुअल टेस्ट यानी कि ऑब्जेक्टिव टेस्ट की भी एक कट ऑफ रहेगी एंड जो सब्जेक्टिव टेस्ट डिस्क्रिप्टिव टेस्ट होगा उसकी भी अलग से कट ऑफ रहेगी, तो दोनों में आपको क्वालिफाई करना होगा। और एक और कंडीशन है कि जब आप ऑब्जेक्टिव टेस्ट क्वालिफाई कर लोगे उसके बाद ही आपकी सब्जेक्टिव टेस्ट की कॉपी यानी कि जो ऑनलाइन आपका जो आंसर शीट आंसर रहेगा वो चेक किया जाएगा। देखिए एग्जाम का पैटर्न बैंक पीओ मेंस के जैसा ही है। अगर आप आईबीपीएस पीओ, एसबीआई पीओ या आरआरबी पीओ के लिए प्रिपरेशन कर रहे हो तो बस आपको प्रैक्टिस करने की जरूरत है। डिस्क्रिप्शन में मैंने एक फ्री मॉक टेस्ट लिंक प्रोवाइड किया है, उस मॉक टेस्ट को देने के बाद आपको SIDBI Grade A exam का एग्जैक्ट पैटर्न पता चल जाएगा, तो वो मॉक टेस्ट आप जरूर देना। सिलेबस की बात करें तो देखिए यहाँ पे मेनली चार सेक्शन से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, apti, reasoning, English and general awareness. तो बैंक का जो सिलेबस है एग्जैक्टली वही सिलेबस रहने वाला है, उसमें कोई चेंज नहीं रहेगा। बस कुछ कुछ चीजों में डिफरेंस रह सकता है, जैसे जो जनरल अवेयरनेस का सेक्शन है उसमें फाइनेंशियल अवेयरनेस, बैंकिंग अवेयरनेस से रिलेटेड क्वेश्चंस ज्यादा पूछे जाएंगे, तो वो आपको थोड़ा सा ध्यान देना होगा। अप्लाई करने का सारा प्रोसेस ऑनलाइन है, आप डायरेक्टली सिडबी के ऑफिशियल वेबसाइट पे जाकर रजिस्टर कर सकते हो। रजिस्ट्रेशन की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगी। अगर बात करें एप्लीकेशन फीस की तो SC, ST and PWD candidates के लिए एप्लीकेशन फीस है टोटल 175 रुपीज एंड बाकी सारे कैंडिडेट्स के लिए 1100 रुपीज है और स्टाफ कैंडिडेट्स के लिए कोई फीस नहीं है। सिडबी के इस नोटिफिकेशन मुझे कुछ चीज है जो बहुत बेकार लगी है, जैसे इन्होंने जो नॉर्मल ग्रेजुएट्स है उन्हें एलिजिबल ही नहीं किया है एग्जाम के लिए, और ये बहुत गलत बात है। अगर किसी पर्सन ने नॉर्मल ग्रेजुएशन किया हुआ है, बीए, बीएससी, बीसीए वगैरह किया हुआ है तो अप्लाई करने के लिए एलिजिबल नहीं है, जबकि ऐसा नहीं होना चाहिए। कंपटीशन अगर हो तो फेयर कंपटीशन होना चाहिए, सबको मौका मिलना चाहिए, तो सिडबी को इस बारे में सोचना चाहिए। दूसरी बात है Age Limit के बारे में। जनरल कैंडिडेट्स के लिए, जनरल कैटेगरी कैंडिडेट्स के लिए मैक्सिमम एज 28 इयर्स है, जबकि जितने भी एग्जाम्स होते हैं, एटलीस्ट जो असिस्टेंट मैनेजर लेवल के जो एग्जाम होते हैं उसमें सब में मैक्सिमम एज 30 इयर्स रहती है, इसमें केवल 28 इयर्स है। ये ये भी एक बहुत मतलब गलत चीज है, बहुत सारे स्टूडेंट्स के लाइफ के साथ खिलवाड़ कर रही है सिडबी। और तीसरी चीज है फीस। फीस इतना ज्यादा ये लोग रखते हैं, वन थाउजेंड वन हंड्रेड रुपीज सबके लिए पे करना पॉसिबल नहीं है। तो इन तीन चार चीजों के बारे में इन्हें अच्छे से सोचना चाहिए। नोटिफिकेशन एंड रजिस्ट्रेशन की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाली हुई है, तो आप वहां जाके नोटिफिकेशन को पहले पढ़ो अच्छे से, उसके बाद ही रजिस्टर करना। हड़बड़ में रजिस्ट्रेशन नहीं करना है, क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है कि आप हड़बड़ में गलती कर देते हो, फिर बाद में आपको फिर से फॉर्म फिल करना पड़ता है, पैसे वेस्ट होते हैं। तो ये सब चीज नहीं करना है। दो तीन दिन पहले आप अच्छे से समझ लो, नोटिफिकेशन को पढ़ो, क्या आप एलिजिबल हो या नहीं हो, क्या क्या रिक्वायरमेंट्स है, वो सब चीजें आप पहले समझ लो, उसके बाद ही आपको अप्लाई करना है। और इससे जुड़ा अगर आपका कोई सवाल रहता है, कोई भी क्वेरी रहती है, तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो, या तो आप डायरेक्टली मुझे मेरे Telegram चैनल पे कमेंट करके वहां पे आके पूछ सकते हो। और अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को Subscribe जरूर कर लेना, वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक कर देना, ज्यादा से ज्यादा शेयर करना। Thank you.